इस चुनाव में चाहे अनचाहे ये मसला गर्म रहेगा।
और अब सुनिए आज का सबसे बड़ा सवाल। हमारा सवाल सीधा है, क्या मुस्लिम वोटों के लिए विपक्ष राम मंदिर मसले से दूरी बनाता है? अब अगर आपका जवाब इस सवाल के जवाब में हाँ है तो H T P space Y लिखें। अगर आपका जवाब नहीं है तो H T P space N लिखें। आप अपनी राय 51818 पर हमें भेजिए और ट्विटर पर आप अपनी राय हैशटैग एच टी पी और हैशटैग राम पर सियासत के जरिए हम तक पहुंचा सकते हैं। इस मुद्दे पर हमारे साथ जरूर जुड़िए, अपनी राय दीजिए, क्योंकि आपकी राय कहीं ना कहीं ये तय करेगी कि पार्टियां इस मुद्दे पर किस तरह से आगे बढ़ती हैं चुनाव के इस मौसम में। हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं, आइए उनके साथ चर्चा की शुरुआत करने से पहले, क्योंकि यहाँ पर ऑडियंस में भी बड़ी संख्या में लोग हैं, एक बार तालियां हो जाएं आप सभी के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज इस कार्यक्रम के लिए आप यहाँ पहुंचे हैं। और आइए अब अपने इंट्रोडक्शंस की मैं शुरुआत करती हूँ। हमारे साथ आज की इस बड़ी चर्चा में हिस्सा ले रहे हैं सीपीआई के नेता प्रोफेसर दिनेश वार्ष्णेय, स्वागत कीजिए उनका। उनके साथ बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रेम शुक्ला जी आज की इस चर्चा में मौजूद हैं। वरिष्ठ पत्रकार रामकृपाल सिंह जी राजनीति को दशकों से देखते आ रहे हैं, आज इस मुद्दे पर अपनी राय रखेंगे। वीएचपी से विजय शंकर तिवारी जी हमारे साथ आज की इस चर्चा का हिस्सा है और साथ ही कांग्रेस पार्टी से डॉक्टर गौरव बल्लभ राष्ट्रीय प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गए। आप सबका स्वागत है। गौरव जी, इस चर्चा की शुरुआत मैं आप ही से करना चाहूंगी। बहुत ही सीधा सवाल है, राम जन्मभूमि पर भगवान राम का मंदिर बनना चाहिए या नहीं?
हमारा तो बरसों से एक ही इंस्टेंस है। हम तो आज भी वही बात बोलते हैं जो आज से पहले बोलते थे कि राम मंदिर बनना चाहिए, पर कानून के दायरे में, संविधान के दायरे में वहाँ राम मंदिर बनना चाहिए। हम तो पहले भी यही बोलते थे।
आप कह रहे हैं कि राम जन्मभूमि पर राम मंदिर बनना चाहिए।
मैं क्या मैं कह रहा हूं ना, संविधान के दायरे से सुप्रीम कोर्ट का जो भी निर्णय आए वहां बनना चाहिए, पर एज ए हिंदू मैं कहता हूं कि वहां पे राम मंदिर बनना चाहिए। मैं भी जोर जोर से चिल्लाने की मेरी भी इच्छा करती है, जय सिया राम जय सिया राम। मैं भी तीन बार वहां पे जाके पूजा करता हूं, पर चार चीजों का उत्तर मुझे इस बहस का खत्म होते होते दिलवा देना। भारतीय जनता पार्टी के अभी सरकार है, बीस राज्यों में सरकार है थी, राम मंदिर की डेट, नौकरियों के आंकड़े, मोदी जी की डिग्री और स्मृति ईरानी जी का दसवीं पास का सर्टिफिकेट, ये एक बार बता दे देश को, क्योंकि ये चार, अरे मैं तो मैं तो चार चार चीजें देखिए।
मुद्दा हमारा राम मंदिर है। पहला सवाल जो आपने कहा प्रेम शुक्ला जी ने सुन लिया, ठीक है, सुनिए ना, आपने नहीं नहीं सुन, अरे मेरे सवाल का तो जवाब सर, उसका आपने जवाब दिया, आप मुझे अगला सवाल नहीं पूछने देंगे।
और नेहा जी, नेहा जी बस पांच, मुझे पांच सेकंड, आपने एक सवाल पूछा, मुझे पांच सेकंड दे दीजिए, मुझे पांच सेकंड दे दीजिए, पांच सेकंड दे दीजिए।
आप पांच नहीं दस सेकंड लीजिएगा, पर मेरे सवाल के साथ आपने कहा एक हिंदू होने के नाते मेरा मन करता है मैं जय सिया राम बोलूं, वहां बोलता भी हूं, पूजा भी करता हूं, जैसे मैं करती हूं जैसे बाकी हिंदू करते हैं, ठीक है।
हाँ, मैं मैं आप सवाल का जवाब जी बोलता हूं, बोलता हूं, बिल्कुल करता हूं, आप करते हैं और हजारों करोड़ों लोग करते हैं देश के।
आपने कहा संविधान के दायरे में मंदिर वहां बनना चाहिए जहां राम जन्मभूमि है, ये भी आपने कहा, आप कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता हैं।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
सवाल पलटकर यह होता है कि गौरव बल्लभ की बात पर तो मैं यकीन कर लूं, लेकिन कैसे कर लूं जब कांग्रेस पार्टी के कुछ कद्दावर नेता राम जन्मभूमि और भगवान राम के ऊपर सवाल उठाते हैं।
जी।
दिग्विजय सिंह क्या कहते हैं राम जन्मभूमि को लेकर के?
जी।
2018 में उन्होंने ये कहा कि राम जन्मभूमि पर भगवान राम भी नहीं चाहेंगे कि उस विवादित स्थल पर भगवान राम का मंदिर बने।
वो वो भी मैं नहीं, वो भी बता देता हूं, वो भी बता देता हूं, एक एक का जवाब दे देता हूं, एक एक का,
शशि थरूर भी वही बात कहते हैं, मणिशंकर अय्यर कहते हैं दशरथ, राजा दशरथ के महल में दस हजार कमरे थे, भगवान राम जाने किस कमरे में पैदा हुए हमें क्या मालूम।
एक एक का जवाब दे देता हूं, एक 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 का जवाब दे देता हूं मैम। दिग्विजय सिंह जी ने क्यों कहा? क्योंकि वो चाहते थे कि वहां संविधान के दायरे में सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार राम मंदिर बने। ये हम शुरू से कह रहे हैं, पर हम राम और राम राज्य दोनों के पक्षधर हैं।
अच्छा।
ना तो इनका राम में विश्वास है, ना राम राज्य में विश्वास। कभी राम राज्य में एक धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोगों को जिंदा मार देते हैं क्या? मार मार के पीट पीट के जला देते हैं क्या? कभी ऐसा राम राज्य में हुआ? बे प्लीज प्लीज प्रेम जी, अपन आज बहुत सभ्यता से राम जी का नाम लेके डिबेट चालू करी है, सभ्यता सभ्यता से काम करेंगे।
जय श्री राम, जय श्री राम।
आज राम जी का संदेश देना है पूरे देश को।
अच्छा, ये बताइए, राम जन्मभूमि का ताला किसने खुलवाया था?
मैं आपको बोल रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं, राम राज्य में कभी ऐसा हुआ कि किसी व्यक्ति को एक एक धर्म के आदमी को पीट पीट के मार दिया?
शिलान्यास किसने करवाया था? फिर तो वो शिलान्यास भी गलत था। जो दिग्विजय सिंह कह रहे हैं वो तो राजीव गांधी जी के कदम के खिलाफ जा रहे हैं ना, जो।
जी।